जय माता रानी दोस्तों, Neeta Vikram परिवार में आप सबका स्वागत है। कमेंट सेक्शन में ओम शनि देवाय नमः जरूर लिखिए, आपको लाभ होगा, आपके कर्मों का शुभ फल आपको प्राप्त होगा और जीवन में दुख संकट यदि चल रहा है तो वो जल्दी से ठीक हो जाएगा। आप सोच रहे होंगे मैं शनिदेव के बारे में बात कर रही हूँ और आपको इतनी अच्छी अच्छी चीजें बता रही हूँ। जी हाँ, शनिदेव हैं ही ऐसे। शनिदेवों को हम कर्मफल दाता कहते हैं। अब देखिए, अगर अच्छे कर्म करें हैं तो कर्म फल दाता आपको अच्छा ही फल देंगे। आप सबने वो कहावत जरूर सुनी होगी, बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से होए। इसलिए अपने कर्मों के ऊपर हमेशा मनुष्यों को निगाह रखनी चाहिए और सत्कर्म या अच्छे कर्म ही करने चाहिए। जो लोग लंबे समय से मेहनत कर रहे हैं, जिन लोगों के पास धन नहीं आ रहा, जो लोग चाहते हैं कि उनके जीवन की परिस्थिति सुधरे, आज का ये वीडियो आप सबके जीवन को बदल के रख देने वाला है। दोस्तों, शनि ग्रह बहुत ही धीमी गति से चलने वाले ग्रह माने जाते हैं। शनिदेव एक राशि में करीब ढाई वर्ष तक रहते हैं। इस प्रकार से जो शनिदेव का गोचर होता है वो बहुत धीरे धीरे होता है, इसलिए मनुष्यों का दुख और सुख भी जल्दी नहीं बदलता, पर जब बदलता है तो वारे न्यारे हो जाते हैं। ऐसा ही कुछ अब होने वाला है, क्योंकि शनिदेव का गोचर होने वाला है या शनिदेव अपना नक्षत्र बदलने वाले हैं। इसे हम एग्जैक्टली यही बोलेंगे कि शनिदेव का नक्षत्र परिवर्तन हो रहा है। अब शनिदेव धनिष्ठा नक्षत्र में आने वाले हैं। धनिष्ठा नक्षत्र में आने के कारण शनिदेव आपको क्या-क्या अच्छे परिणाम देने वाले हैं, आज इस वीडियो में ये सभी जानकारी और आपके राशि के अनुसार आपको क्या उपाय करने हैं, यदि आपको प्रॉब्लम्स आती हैं तो ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। देखिए, धनिष्ठा नक्षत्र की बहुत विशेषताएं होती हैं, जिसमें से कुछ विशेषता तो इसके नाम पे ही आधारित है। ये धन को वरीयता देता है। लोगों के जीवन में धन का जो फ्लक्चुएशन होता है कई बार धनिष्ठा नक्षत्र के कारण होता है। जीवन में यदि आप नृत्य करते हैं या आपकी कोई हॉबी है, आप किसी भी तरह से अपने जीवन में कुछ पाना चाहते हैं और उसके लिए आप एफर्ट्स डालते हैं, तो धनिष्ठा नक्षत्र में आपको इसका बहुत फायदा होता है। धनिष्ठा नक्षत्र में जब भी आप कोई कार्य करते हैं तो उसमें आपको जितनी आप मेहनत करेंगे या जितना आप श्रम करेंगे उसके अनुरूप फल मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो शनि ग्रह जो कि कानून को दर्शाते हैं, श्रम को दर्शाते हैं, दुख को दर्शाते हैं या आपके लाइफ में सडन इवेंट्स को दर्शाते हैं, तो ये दोनों ही चीजों का मिश्रण होके आगे आने वाले समय में आपको फल मिलने वाले हैं।
अब दोस्तों मैं बिल्कुल भी देरी नहीं करूँगी और आपको आपकी राशि के अनुरूप बताऊँगी कि आगे आने वाले तेरह महीने जबकि शनिदेव धनिष्ठा नक्षत्र में ही रहेंगे, यह आपके लिए कैसे होने वाले हैं और यदि आपको कोई परेशानी होती है तो आप क्या कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ाऊं उसके पहले चैनल जरूर लाइक करें, यानी वीडियो को लाइक कर लें और चैनल सब्सक्राइब करें जिससे कि आपको सभी जानकारी इसी प्रकार नियमित तौर पे मिलती रहे। देखिए, धनिष्ठा नक्षत्र में जब शनिदेव आएँगे तो कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाएँगे जो बहुत लंबे समय से टाले जा रहे थे। आप देख सकते हैं आज ही अहमदाबाद हाई कोर्ट का फैसला आ गया है या अहमदाबाद कोर्ट का फैसला आ गया है। तो आप समझ सकते हैं कि आगे आने वाला समय निर्णायक समय होगा। राजनीतिक दलों के लिए भी ये समय उनके श्रम का फल देने वाला समय होगा। अब अच्छा होगा या बुरा होगा, पर उनका जो उन्होंने जितनी मेहनत करी होगी उतना ही अधिक अच्छा परिणाम उन्हें मिलेगा। इसके अलावा इस समय में आप देखेंगे लोग बाग थोड़े कानूनी दांव पेच में आपको उलझते नजर आएँगे, क्योंकि शनिदेव चीजों को थोड़ा डिले भी करते हैं। तो जहाँ कानूनी प्रॉब्लम्स होंगी वहाँ पे लोग आपको रुकते नजर आएँगे। और वैसे भी आप देखें कोर्ट या फिर कोर्ट से संबंधित मामलों में शनिदेव को बहुत महत्व दिया जाता है। तो शनिदेव किसी किसी जगह आपको बहुत शीघ्र परिणाम देते हुए दिखेंगे, क्योंकि वो नक्षत्र परिवर्तन कर रहे हैं, पर जो चीजें अभी शुरू होंगी उनमें थोड़ा सा आप डिले होता हुआ भी देखेंगे। और इस समय क्योंकि कुंभ लगन चल रहा है, यानी कुंभ लगन में सूर्य देव है और ये शनिदेव का गोचर है, तो आपको कई कई जगह हालात बिगड़ते हुए भी दिखाई दे सकते हैं। इन सब चीजों में आप ध्यान रखिए कि क्या ये समय आपके लिए कैसा जाने वाला है। आप बहुत आसानी से देख सकते हैं यदि आपको अपनी राशि पता है। जैसे कि मेष राशि के लोग जो अपने बहुत लंबे से समय से काम कर रहे थे, उन्हें प्रॉफिट्स नहीं हो रहे थे, उन्हें लगेगा कि अचानक से वो यदि अपने प्रोफेशन में कुछ प्रोग्रेस देखना चाह रहे थे कि उन्हें प्रमोशन चाहिए या उनका इनकम स्रोत बढ़े, तो आपको ये दोनों ही जगह शनिदेव आपको अच्छा परिणाम देते हुए दिखाई देंगे। आपके घर में जो आपके फादर के सिबलिंग हैं उनकी लाइफ में हो सकता है ये समय थोड़ा सा तकलीफ भरा गुजरे, बाकी आपको प्रॉफिट होगा, अपने कर्मों से लाभ होता हुआ दिखाई देगा। इस समय पे यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके बड़े भाई को या फिर आपके फादर की फैमिली में किसी को कोई खास प्रॉब्लम हो रही है तो आप कुछ उपाय कर सकते हैं। या अगर आपको लगता है कि आपका स्वास्थ्य किसी कारण से ठीक नहीं है तो आप अपने स्वास्थ्य के लिए भी इस समय मंगल के उपाय करिए, यानी मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में पाँच गुलाब के फूल चढ़ा दीजिए यदि स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आपको नजर आता है। दूसरी राशि है वृषभ राशि।
तो वृषभ राशि के लिए आप देखेंगे शनि ग्रह दो घर को कंट्रोल करते हैं, जिसमें है दसवां घर और नौवां घर। यानी ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है, आपके लिए भाग्य कारक ये समय है। लंबी यात्रा के साथ ही साथ आपके जॉब में भी आपको सफलता मिलती दिखाई दे रही है। बहुत लंबे समय से आप जो प्रयास कर रहे थे उसके अनुरूप आपको इस समय पे सफलता जरूर मिलेगी। आपको अपने पिता के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखना है। इस समय पे हो सकता है आपके पिता या माता के स्वास्थ्य में यदि आपको कोई प्रॉब्लम होती दिखाई देती है तो आपको कृष्ण भगवान के मंदिर में जाके बांसुरी का दान दे देना है, इससे आपकी यह समस्या कम हो जाएगी। अब तीसरी राशि आती है मिथुन राशि। तो मिथुन राशि के लोगों के लिए शनि ग्रह उनकी कुंडली में आठवां और नौवां घर लेके चलते हैं। जिन लोगों को बहुत समय से धन लाभ नहीं हुआ, अचानक आपके जीवन में कोई प्रॉफिट, अचानक आपको लाभ जरूर हो सकता है। आपके कुंडली में इस समय पे आपके लंबी यात्रा के योग भी बन रहे हैं, बट इसके साथ साथ आपको अपने पिता के स्वास्थ्य का बहुत ध्यान देना पड़ेगा और आपको कोई भी ऐसी चीज नहीं करनी है जो ठीक ना हो, क्योंकि अगर आप इस समय पे कोई गलत कर्मों को करते हैं तो उनका बहुत ही भारी परिणाम आपको देखने मिल सकता है। तो आपको इस समय पे बिल्कुल न्यायिक रूप से सही कामों को करना है। और यदि आपको किसी भी प्रकार से कोई दुख या तकलीफ इस समय पे सताता है या आपके जीवन में इस समय पे कोई प्रॉब्लम आती है तो आपको शनिवार के दिन शनि मंदिर में दीपक जलाना है। दीपक जलाने से आपके प्रॉब्लम्स कम होंगे। आप चाहें तो सरसों के तेल का दीपक शनि मंदिर में जलाएं। कर्क राशि के लोगों के लिए शनि ग्रह उनकी कुंडली में सातवां और आठवां घर कंट्रोल करते हैं। तो ये समय आपके लिए बिजनेस में प्रॉफिट का समय है। हो सकता है आपको बिजनेस में अचानक कोई लाभ हो जाए या आप कोई नया बिजनेस इस समय पे अचानक शुरू भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कर्क राशि के लोगों के लिए भी यह समय धन को लेके अच्छा कहा जा सकता है, पर इस समय पे आपको अपने जीवन साथी का बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। जिन लोगों का विवाह अभी तक नहीं हुआ है, हो सकता है झटपट आपका विवाह भी तय हो जाए, यानी अचानक ऑल ऑफ सडन आपके जीवन में विवाह के चांसेस बनते दिखाई दे रहे हैं। यदि आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में कोई परेशानी आपको दिखाई देती है तो आपको कच्चे दूध से सोमवार के दिन शिवलिंग का अभिषेक करना है, इससे आपको राहत जरूर दिखाई देगी। कर्क राशि के बाद हम बात करते हैं सिंह राशि के लोगों के लिए। तो सिंह राशि के लोगों के लिए शनि ग्रह उनकी कुंडली में सातवां और छठवें घर को गवर्न करते हैं। सिंह राशि के लोग जो बहुत लंबे समय से किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, आप लोगों के लिए यह समय थोड़ा अनुकूल होता हुआ दिखाई दे रहा है। यदि आपके कोई मैरिज में विवाद चल रहे थे और न्यायालय कोर्ट में कोई केस आपका पेंडिंग है विवाह से संबंधित, तो अब उस पेंडिंग को आ, केस में आपको आगे कोई ना कोई प्रोग्रेस होती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा जो लियो राशि के लोग हैं, आपको अपने घरेलू जीवन में झगड़ा, कलह, झंझट से बचना है। जिन लोगों की सिंह राशि है उन्हें इस समय पे अपने जीवन साथी के साथ आर्ग्यूमेंट, वाद विवाद बिल्कुल नहीं करना है। आपको वही कहना है जो तुमको हो पसंद वही बात करेंगे, यानी अननेसेसरी का कोई आर्ग्यूमेंट इस समय पे आपको नहीं करना है। इसके अलावा आपके कोई रिश्तेदारों के कारण हो सकता है आपकी मैरिज लाइफ में इस समय उथल पुथल मचती हुई दिखाई दे। यदि आपको ऐसा लगता है कि किसी कारण से आपके काम रुक रहे हैं, कानों, कामों में विघ्न बाधाएं आ रही हैं, आपके काम इस समय अच्छे नहीं चल रहे हैं, तो आप सूखे मेवे शनिवार के दिन पे जैसे कि बादाम मंदिर में जाके शनि मंदिर में दान करें, इससे आपको फायदा होता हुआ दिखाई देगा। अब दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं कन्या राशि के लोगों के लिए। कन्या राशि में जो स्टूडेंट बहुत लंबे समय से प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, इस समय पे यदि आप कोई भी प्रतियोगी परीक्षा देंगे तो आपके सफलता के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। जो लोग एक लंबे समय से आ, अपने फेम को बढ़ाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं फेमस हो जाऊं या मैं कोई ऐसा कार्य करूं जिससे कि लोग मुझे जान जाएं, तो आपको किसी ना किसी तरह की सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। सफलता आएगी आपके हार्ड वर्क के कारण, तो आप अपने हार्ड वर्क को बना के चलिए। जो लोग प्रेम विवाह करने की कोशिश कर रहे थे उनके लिए ये समय बहुत चुनौतीपूर्ण रहेगा, क्योंकि आपके प्रेम संबंधों में खटास भी पड़ सकती है। प्रेम संबंध के बाद विवाद हो सकता है। प्रेम आ, प्रेम संबंध में आने वाली दिक्कतों को दूर करने के लिए या आपकी पढ़ाई में कभी कोई दिक्कत आ जाए तो उन दिक्कतों को दूर करने के लिए, या संतान संबंधी जिन लोगों को कोई परेशानी हो, संतान को कोई प्रॉब्लम हो, उन लोगों को यह प्रॉब्लम्स दूर करने के लिए कन्या राशि के लोगों को नेत्रहीनों की सेवा करना है, नेत्रहीनों की सहायता करना है। अब दोस्तों कन्या राशि के बाद हम बात कर रहे हैं अगली राशि की, तुला राशि की। तुला राशि के लोगों के लिए ये समय बहुत अच्छा है। आप यदि लंबे समय से घर खरीदने की सोच रहे थे, गाड़ी खरीदने की सोच रहे थे, या किसी आ, ऐसी जगह जाने की सोच रहे थे जहां आपको मेंटल पीस मिल जाए, तो ये समय आपको जरूर मेंटल पीस देगा। आप ऐसे कार्य करेंगे जो आपको खुशी देते हो आपके जीवन में, ये समय बहुत अच्छा रहने वाला है। बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। एक तो अपनी माताजी की सेहत का ध्यान रखें, दूसरा चीज अपने मन पे नियंत्रण रखें। यदि आप बिना बात के गुस्सा होंगे, आप बिना बात के आलस्य को करेंगे तो जरूर ये समय आपको दुख दे सकता है, आपकी परेश-, आपकी खुशियों में क्या कहते हैं, खुशियों में विघ्न पड़ सकता है। तो आपको यदि खुश रहना है तो अपने मन पे नियंत्रण रखें, अपनी मानसिक भावना को अच्छा रखें, दूसरों के बारे में बुराई भलाई करने से तुला राशि के लोगों को बचना चाहिए।
यही आपके लिए उपाय है। अब हम आठवीं राशि यानी वृश्चिक राशि के लोगों की बात कर लेते हैं। तो वृश्चिक राशि के लोगों के लिए शनि ग्रह उनकी कुंडली में तीसरा और चौथा घर गवर्न करता है। इस समय पे आपकी छोटी मोटी यात्राएँ हो सकती हैं। हो सकता है यदि आपकी कोई हॉबी हो तो आप अपनी हॉबी से संबंधित कोई बड़ा कार्य इस समय पे शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग घर, गाड़ी, मकान इत्यादि लेने की सोच रहे थे, आपके लिए ये डील बहुत अच्छी रहने वाली है। आपको फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। यदि आपके जीवन में आपके जो छोटे भाई बहन हैं उन्हें कोई तकलीफ हो या आप कोई स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं, आप कोई इनिशिएटिव शुरू करना चाहते हैं, उसमें यदि देरी हो रही है और जिसके कारण यदि आपको कोई दुख या परेशानी लगता है तो आपको हनुमान मंदिर में जाके बूंदी का प्रसाद चढ़ाना चाहिए। कम से कम आठ मंगलवार जाइए और हनुमान जी को बूंदी का प्रसाद चढ़ाइए। ये उपाय आपको भरपूर लाभ देने वाला है। इसके बाद हम बात करते हैं धनु राशि के लोगों के लिए। तो धनु राशि के लोगों की कुंडली में शनि ग्रह दूसरा और तीसरा भाव लेके चलते हैं, जबकि आपको बहुत लंबे समय से यदि धन को लेके कष्ट था, आपका धन नहीं बढ़ रहा था, तो आपको लगेगा अब मुझे धन का लाभ होने लगा है। यदि आपके फैमिली में कोई प्रॉब्लम चल रही है तो वो प्रॉब्लम भी अब आपको धीरे धीरे सॉर्ट आउट होती हुई दिखाई देगी। आपको इस समय पे ध्यान ये रखना है कि अपने आपके परिवार में आ, लोगों की तबीयत खराब ना हो और ख़ास तौर पे आप लोगों को खाना खिलाएं, यानी आपके घर में खाने से संबंधित कोई ना कोई प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। या हो सकता है फूड पॉइजनिंग के कुछ चांसेस आपके लिए भी बन सकते हैं। तो आपको इस समय पे शनिदेव के मंत्र का जाप करना है। शनिदेव का मंत्र है नीलांजन समाभासम, यह मंत्र है, नवग्रह मंत्र में आपको मिल जाएगा। इस मंत्र का रोज कम से कम 108 बार आप जाप करिए, आपकी आर्थिक स्थिति इससे बहुत अच्छी हो जाएगी। अब दोस्तों हम अगली राशि की बात कर रहे हैं, ये राशि है मकर राशि। तो मकर राशि के लिए शनि ग्रह इनका लगन और दूसरा भाव नियंत्रण में रखते हैं। यदि आप अपने बलबूते पे इस समय कुछ नया करना चाहते हैं, आप चाहते हैं आप ढेर सारा धन कमाएं, वित्तीय संस्थानों से आपको लाभ हो, तो इस समय पे आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, एफडी बनाने चाहिए, किसी न किसी प्रकार का इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, इससे आपको लाभ होता हुआ नजर आ रहा है। बल्कि आपको अपने साथ ही साथ स्वास्थ्य का भी इस समय पे बहुत ख्याल रखना चाहिए। यदि आपको स्वास्थ्य के कारण कोई दिक्कत हो तो आपको भी शनि देव से प्रार्थना करना चाहिए, शनि मंत्र का जाप करें। मैंने जो पिछले अभी आपको उपाय बताया था वही उपाय मकर राशि के लोगों को भी करना है। अब दोस्तों हम कुंभ राशि के लोगों के ऊपर आ जाते हैं। तो कुंभ राशि के लोगों के लिए आ, उनकी कुंडली में शनि ग्रह बारहवां स्थान और पहला स्थान लेके चलते हैं। इस समय पे आपको फॉरेन से लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है, बल्कि आपने जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करे हुए थे उनसे भी आपको फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। यदि ऑल ऑफ सडन आपको किसी बात से डिप्रेशन हो जाए तो आपको इस समय पे मेडिटेशन करने से भी बहुत लाभ होगा। इसके अलावा कुंभ राशि के लोगों को अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। इस समय पे यदि आपको कोई परेशानी हो तो आपको शनिवार के दिन पे शिव मंदिर में डमरू का दान देना चाहिए। इससे आपकी परेशानियां दूर होंगी और आपको आगे आने वाले समय में भरपूर लाभ मिलेगा। अब दोस्तों हमारी आखिरी राशि है मीन राशि। तो मीन राशि के लोगों के लिए शनि ग्रह आपकी कुंडली में ग्यारहवां और बारहवां भाव गवर्न करते हैं। इस समय पे यदि आपको आ, किसी प्रकार का प्रमोशन चाहिए, आपको अपनी लाइफ में प्रोग्रेस करना है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट से आपको कोई फायदा चाहिए तो आपके लिए बहुत ही अच्छा समय है। इस समय पे आपको अपने घर में जो आपके बड़े भाई बहन हैं उनकी तबीयत का आपको ध्यान रख के चलना है। आपके बच्चों या संतान का इस समय पे यदि विवाह होने वाला है तो इसके भी चांसेस बढ़ रहे हैं कि आपके संतान का विवाह हो सकता है। इसके अलावा इस समय पे यदि आपको पैर में कोई दिक्कत आए या आपके पैरों में ज्यादा दर्द रहे तो आपको आ, पहले तो शनिदेव के उपाय करने हैं, जैसे कि आपको जूता लेना है और उसको किसी भिखारी को दे देना है, या फिर ऐसा व्यक्ति जिसके पास रहने के लिए घर नहीं है, वेल टू do नहीं है, ऐसे लोगों को अगर आप जूते दे देते हैं तो आपके हॉस्पिटल जाने के चांसेस कम हो जाएंगे, आपकी तबीयत ठीक होती हुई नजर आएगी। और इसके अलावा आपको इस समय पे इन जनरल भी दान पुण्य करना काफी लाभ देगा। मीन राशि के लोगों के लिए इस समय पे दान पुण्य कर, करने मात्र से ही आपकी आपकी कई सारी दिक्कतें दूर होती हुई नजर आएंगी और आपके इन्वेस्टमेंट से आपको फायदा होगा यदि आप दान पुण्य करते हैं तो। तो दोस्तों ये समय आपके लिए कुल मिला के कैसा रहने वाला है ये मैंने आपको बताया। शनिदेव आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव करते हैं क्योंकि शनि काल है और जिसके फेवर में काल होता है या समय होता है उसके जीवन में उसे हर वक्त अच्छे ही फल मिलते हैं। तो आप अपने कर्मों को अच्छे से करिए जिससे कि आपको इस आने वाले समय में भरपूर लाभ हो। आज का वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा है कमेंट करके बताइए और चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इसी प्रकार से सभी जानकारी आपको आपकी राशि से संबंधित मिलती रहेगी। अगली बार एक नया वीडियो लेके आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए जय माता रानी।